अब देख रहे हैं माधोपुन न्यूच चनल मैं अवनीश सर्मा अभी हम खड़े हैं माता मंदिर राम लीला गार्डन है जी आईडी सी का आरती का गार्डन है आरती इसकी देखबाल करता है अब देख सकते हैं कि यहां सुमर मरा है तीन चार दिन हो गए और वो कुत्ते नो चोच नोच के खा रहे हैं इधर आप देख सकते हैं इधर को कैमरेमेन से बोलूगा कि इधर को आप दिखाए कि चार-पांच कुत्ते यहां गूम रहे हैं चोटे-चोटे बच्चे हैं यहां भी वो मास्क खाएंगे जानौर का और उसके बाद वो किसी को भी पकड़ सकते यह गाडन की सुरक्चा है यह यहां की बेवस्ता है पूरी जाली टूटी है इतना गंदगी है आपको दिखाएंगे कि यह जी आईडी सी का बताया जाता है कि साल में 24 लाग रुपिया गाडनों का जाता है पैसा मगर यहां सिर्फ पैसे यहां सिर्फ एक सफाई कर्मी है और कोई नहीं कुछ गाड हैं जो आगे लगे रहते हैं अंदर आप देख सकते हैं कि कितना कच्रा है बाहर भी कच्रा है अंदर भी कच्रा है जो लोग बैठे हैं और सुर पड़ा है मड़ा जानुवर को खा रहे हैं कुत्रे लोग कुछ दस बारा पब्लिक भी यहां पर आई एम उनसे भी बात करेंगे कि यहां पर जो इन लोगों को क्या सुद्दा मिलती है एक बाई आ रहे हैं उनसे पूछते हैं सर आपका क्या नाम पर हमारा नाम अक्सर अलिशेख है अप यहां देख सकते हैं कि एक सुवर मड़ा परा है तीन दिन होगे अब कितने दिन से आ रहे हैं तो अक्सर आपको यहां देखने को ऐसा मिलता है जरी देखा जाये जो प्हार य स Ama सफाय की सफाई का है उनके डिमांड नहीं है यह से हम बच्चों लेकी चीज हैं वहां दो कुटे हैं तो कहने का मतलब यहां कोई गार नहीं को देखने वाला वहां सफाय करमी है वह सफाय कड़विशन यहां जो पता से अरती अंडर अउसको कोई देखने वाला प्लास्टिक विए यहां पर छोटे चोटे आते डया एक चोट included कुत्रे लोग तो आप देख सकते हैं कि चोटे-चोटे बच्चे यहां खेले के लिए अपने अवावक्त लेके आते हैं अपने बच्चों को कि चलो गार्डन में हम आपको घुमाते हैं मगर यहां की इस्तती यह है कि आप जानौर मड़ा मरा परा है सुवर और कुत्रे नोच के खा रहे हैं फिर गार्डन में लोट रहें यह अब देख सकते हैं कि यहां की क्या इस्तती है